दोस्तों क्या आपने कभी दुनिया का सबसे बड़ा कद्दू देखा है जिसका वजन 1000 किलो से भी ज्यादा है और क्या आपने कभी इतना बड़ा प्यास देखा है जिसे उगाने में 25 सालों का समय लगा और क्या आपने कभी इस नीबू को देखा है जिसका साइज हम इनसानो का किताब हासिल किया है लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बता दू कि इससे पहले मैंने डुनिया के सबसे बड़े स्ट्रीट फूट के बारे में वीडियो बनाया था जिस पर आप सभी का बहुत प्यार मिला अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा तो चलिए, वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो इस बात में कोई शक नहीं है कि तर्बूस बहुत बड़े होते हैं और इसका समाने वजन 20 पाउंड तक होता है लेकिन आपको बता दूँ कि अब तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड 350 पाउंड वाले तर्बूस के नाम दर्ज है और इस तर्बूस को टैनिसी में रहने वाले क्रिस केंट नाम के एक वैक्तिने उगाया था क्रिस ने सन 2013 में हेमल्टन ओयो में आयोजित ओपरेशन पंकिन में अपने तर्बूस को पेश किया था जिसके बाद उन्हें फर्स्ट प्राइज मिला और साथ ही उन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा तर्बूस उगाने का वर्ल रिकॉर्ड बनाया जब क्रिस को इतने बड़े तर्बूस के बारे में पूछा गया तो नोंने कहा कि ये तर्बूस साउत में अच्छे होते हैं और शुरुवात से ही ये तेज रफ्तार से बढ़ते हैं इन तर्बूस को दिन में 6 गंटे की अच्छी धूप और खुले जगा की ज़रूरत होती है और इसे ज्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती और अगर मौसम इस फल के अनुकूल रहा तो ये 70 पान्ड वजन जितने भी बड़े हो सकते हैं दोस्तो अभी आप जिस टमाटर को देख रहे हैं वो दुनिया का सबसे बड़ा टमाटर है जिसे मिनी सुडा के रहने वाले डैन नाम के वैक्तिने बनाया था दोस्तो डैन पिछले कई सालों से बड़े आकार के कद्दू उगा रहे हैं लेकिन तभी उन्हें ये खायाल आया कि दुनिया का सबसे बड़ा टमाटर उगाना कैसा रहेगा वो इस चीज के लिए इतने एक्साइटेट थे कि उन्होंने ठान लिया था कि वो सबसे बड़ा टमाटर उगा कर पहले से बने वर्ल्ड रिकॉर्ड को तोड़ देंगे और सन 2014 में उन्होंने ये कारनामा कर दिखाया उन्होंने सबसे बड़ा और भारी टमाटर उगा कर पुराने वर्ल्ड रिकॉर्ड को तोड़ दिया आपको बता दूँ कि डैन के टामाटर का वजन 8 पाउंड था जबकि पिछले रिकॉर्ड वाले टामाटर का वजन 7 पाउंड था वैसे आपको इस टामाटर के बारे में जानकर कैसा लगा कॉमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा शकरकन साउथ कैरोलिना में सन 2018 के दौरान उगाया गया था जिसे वहाँ के एक किसान परिवार ने उगाया था दरसल 2018 के अप्रेल महिने में इस परिवार ने शकरकन लगाया था और जब बारिश का मौसम बीद गया उसके बाद उन्होंने अक्टूबर महिने में अपने खेतों की सफाई शुरू की ताकि पूरी तरह से उख चुके शकरकन को बाहर निकाल सके लेकिन तबी उन्हें एहसास हुआ कि एक शकरकन का आकार बड़ा है जिसके बाद जब उन्होंने खुदाई शुरू की तो उनके होशी उड़ गया ये शकरकन इतना बड़ा था जिसकी उन्होंने कलपना भी नहीं की थी इस परिवार का कहना था कि उन्हें नहीं पता कि इतना बड़ा शकरकन कैसे हो गया जब इसके वजन को माफा गया तो ये पूरे 18 पाउंड का था जिसके बाद इस परिवार ने अंजाने में एक पुराने वल्ल रिकॉर्ड को तोड़ दिया और एक नया वल्ल रिकॉर्ड कायम किया क्योंकि इससे पहले जी शकरकंद के नाम ये वर्ल्ड रिकॉर्ड था उसका वजन 12 पाउंड था जिससे ये पूरे 6 पाउंड ज्यादा था दोस्तो दुनिया का सबसे बड़ा गाजर सन 2014 के दोरान मिनी सुड़ा में उगाया गया था जब क्रिस नाम के वैक्ती ने अपने खेट से गाजर निकालने के लिए खुदाई की तो एक अजीब सा दिखने वाला भारी भरकम गाजर बाहर निकला जिसका वजन 22 पाउंड था जिसके बाद क्रिस ने दुनिया के सबसे बड़े और भारी गाजर के वल्ल रिकॉर्ड को तोड़ दिया जिया दोस्तो इससे पहले भी सबसे बड़े गाजर का वल्ल रिकॉर्ड बन चुका था जिसका वजन 20 पाउंड था दोस्तो वैसे तो ये गाजर, लंबे और चिकने होते हैं लेकिन ये एक ऐसा गाजर था जो चारों तरफ से उलजा हुआ था जिसे देखकर ऐसा लग रहा था मानो ये कई गाजरों से मिलकर बना हो दोस्तो चुकुंदर एक ऐसा फल है जिसका इस्तमाल बहुत से डिशेस और सलात के रूप में किया जाता है लेकिन एक फॉरेनर यूटूबर जेक जो अपने चैनल पर गार्डनिंग से रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हैं उन्होंने अपनी एक वीडियो में ये बताया कि जब वो अपने खेतों से चुकुंदर निकाल रहे थे तो उनमें से एक चुकुंदर बहुती बड़ा था जो देखने में बिल्कुल मानाओ के हिरदय जैसा लग रहा था लेकिन उसे बीना मापे तॉले ये कहना मुश्किल है कि ये दुनिया का सबसे बड़ा चुकुंदर है क्योंकि इस वर्ल्ल रिकॉर्ड का किताब UK के जो नाम के एक वैक्ति के पास था जिसके बीड का आकार 26 फीट और एक इंच था इस चुकुंदर को जो ने UK जाइंट वैजिटेबल चैंपियंशिप में पेश किया था जहां जीत कर उन्होंने वर्ल्ल रिकॉर्ड का किताब हासिल किया था नंबर फाइफ मैंगो दोस्तों दुनिया के सबसे बड़े आम का वल्ल रिकॉर्ड हवाई के रहने वाले कॉलिन पॉर्टर के नाम दर्ज था जिसका वजन पांच पाउंड था लेकिन 2009 में ये रिकॉर्ड तूड गया जब ये बात सामने आई कि फिलिपीन्स के रहने वाले मारिया और सुकारा 3.3 से 5.5 पाउंड वाले आम का उत्पादन करते हैं तो ये रिकॉर्ड उनके नाम हो गया आपको बता दूँ कि ये हमेशा सही सबसे बड़े आम उगाते आ रहे हैं लेकिन इन पर किसी का भी ध्यान नहीं गया लेकिन जब फिलिपीन्स में क्रिशी प्रतियोगिता आयूजित हुई तब इन दोनों ने अपने आम को लेकर इस प्रतियोगिता में हिस्सा लिया जिसके बाद क्रिशी अधिकारियों की नजर इन पर पड़ी जिसके बाद इन्हें दुनिया का सबसे बड़ा आम उगाने के लिए वर्ल रिकॉर्ड का किताब दिया गया दोस्तो आप लोगों ने पत्ता गोबी या बंद गोबी की सबजी जरूर खाई होगी लेकिन क्या आपने दुनिया का सबसे बड़ा पत्ता गोबी देखा है अगर नहीं तो अब देखिए इस पत्ता गोबी को अलास्का के रहने वाले स्कॉर्ट रॉब ने उगाया था जिसका वजन 138 पाउंड था लेकिन स्कॉर्ट के लिए ये पत्ता गोबी उगाना कोई बड़ी बात नहीं थी क्योंकि इस से पहले वो सबसे बड़ा शलगम उगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बना चुके हैं और अब दुनिया का सबसे बड़ा पत्ता गोबी उगाकर उन्होंने एक और वर्ल्ड रिकॉर्ड का किताब अपने नाम कर लिया है स्कॉर्ट का कहना है कितना बड़ा पत्तागोबी होने का करण ये भी है कि अलास्का में बहुत दिनों तक गर्मी और कम अंधेरे वाला माहौल था 37 इसमें सही बीच और खेती की तक्निक इस्तमाल की गई जिसके कारण इतना विशाल पत्तागोबी उग गया दोस्तो प्यास एक ऐसी सबजी है जिसे काटने पर हमारे आँखों से आसू निकलने लगते हैं और अब आप जो प्यास देख रहे हैं वो दुनिया का सबसे बड़ा प्यास है जिसका वजन 18 पाउंड था अगर इस प्यास को काट दिया जाए तो यकिनन उस पूरे महले के काटनर पीटर ग्लेसब्रूक ने उगाया था दोस्तो पीटर एक ऐसे वेक्ति हैं जो पिछले कई सालों से बड़े आकार की सबजी उगाने के लिए जाने जाते हैं और अपने 25 सालों की मेहनत के बाद उन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा प्यास उगा कर एक विश्व र वजन 6-8 किलोग्राम के बीच होता है लेकिन अब आप जिस कद्दू को देख रहे हैं उसका वजन जानकर आपके होश उड़ जाएंगे आपको बता दूँ कि ये दुनिया का सबसे बड़ा कद्दू है जिससे सन 2016 में जर्मनी के मैथ्यू विलियम ने अपने खेत में उग पाने के लिए गिनिस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड का किताब दिया गया ये कद्दू इतना बड़ा और वजन दार था जिसके कारण इसे एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए जैसी भी लूटर का इस्तमाल किया गया था नमबर वन लैमन दोस्तो जब गर्मियों के मौसम में हम नीबू देखते हैं तो हमें नीबू पानी की याद आती है आम तोर पर एक समाने नीबू से एक या दो गिलाज भरा जा सकता है लेकिन अब आप जिस नीबू को देख रहे हैं उससे आप पूरा एक ड्रम नीबू पानी से भर सकते हैं जी हा दोस्तो इस नीबू का वजन पूरे 11 पाउंड था जिसे सन 2013 में इसराइल के किसान एरोन शेहमाल ने उगाया था इस नीबू की लंबाई 29 और 14 इंच थी यानि इसका आकार ज्याहतर इंसानों के सिरसे भी बड़ा था और ये अब तक का सबसे ब अच्छा होता है क्योंकि वहां परयाबत मात्रा में सुरज की रोशनी मिलती है जो नीबू के लिए काफी अच्छी होती है तो दोस्तों उमीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक शेयर औ स्क्रीन पर आ रहा है वीडियो या फिर डिस्क्रिप्शन में देगे लिंक को चेक किजिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई